वायनाड सीट से प्रियंका की चुनावी राजनीति में एंट्री ने BJP खेमे में बेचैनी बढ़ा दी है। प्रियंका ने अभी सिर्फ नामांकन ही भरा है और पूरी की पूरी BJP Priyanka Gandhi पर हमलावर हो गई। एक बार फिर कांग्रेस की छवि को खराब करने की कोशिश की जा रही है और सबसे बड़ी बात यह कि हरियाणा चुनाव की तरह BJP एक बार फिर से दलित कार्ड खेलने की कोशिश कर रही है। तो आखिर क्यों BJP में मच गई है खलबली, क्यों बौखलाई हुई है BJP और कैसे Priyanka Gandhi और कांग्रेस की छवि को खराब करने की कोशिश कर रही है पार्टी, इसी पर हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में करेंगे बात। नमस्कार, मैं हूं अंशिता। Priyanka Gandhi जब सिर्फ पार्टी के लिए प्रचार करती थी तभी इतनी आक्रामक थी। BJP और मोदी सरकार के पास उनके सवालों के जवाब नहीं हुआ करते थे। तो अब अगर प्रियंका संसद के अंदर पहुंच जाएंगी तो NDA सरकार का क्या होगा? BJP कोटे के मंत्री, यहां तक कि खुद PM modi उनके सवालों के जवाब देने से अब बच नहीं पाएंगे, जवाब देने ही पड़ेंगे। और यही सोच सोच कर BJP परेशान है, रातों की नींद उड़ी हुई है। जिस तरह से Priyanka Gandhi की रैली में जनसैलाब उमड़ा, BJP की तो रातों की नींद ही उड़ गई। नतीजा, BJP उलझलूल बातें करके पार्टी की छवि को खराब करने की कोशिश में लग गई है। अब इसका फायदा उसे मिल पाएगा या नहीं, ये तो नतीजे बताएंगे, लेकिन इस सब से BJP की बौखलाहट जरूर सामने आ गई है। BJP इतनी परेशान हो गई है कि कुछ भी बोल रही है। कभी रैली में आई भीड़ को लेकर बयान दे रही है तो कभी दलित कार्ड खेलने की कोशिश कर रही है, कभी वायनाड की जनता को बरगलाने की कोशिश कर रही है तो कभी परिवारवाद का आरोप भी लगा रही है। लेकिन खास बात यह है कि BJP की तरफ से लगाए जा रहे इन तमाम आरोपों का कांग्रेस लगातार जवाब दे रही है और सबूतों के साथ दे रही है, इसलिए BJP के इन आरोपों का कोई असर होता नहीं दिख रहा है। वैसे कांग्रेस को लेकर झूठ फैलाने की आदत BJP की कोई नई नहीं है, आप सभी जानते हैं। जब भी कांग्रेस कुछ नया करती है और जनता में उसकी लोकप्रियता बढ़ती है तो BJP को मिर्ची लगने लगती है। और अब एक दिन में ही BJP की तरफ से इतने आरोप लगा दिए गए हैं कि शायद BJP खुद भी नहीं गिन पा रही होगी। तो प्रियंका ने चुनावी राजनीति में एंट्री क्या की, BJP तो उनके पीछे ही पड़ गई। BJP के आरोपों की बौछारों को अब सिलसिलेवार तरीके से समझिए। पहले तो BJP ने वायनाड की जनता को बरगलाने की कोशिश की। पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने कहा कि कांग्रेस ने इस चुनाव के लिए Priyanka Gandhi वाड्रा को मैदान में उतारा है। उन्होंने कांग्रेस पर तंज कसते हुए कहा कि जितनी आबादी उतना हक कहने वाली पार्टी अपना ही नारा भूल गई। इसके साथ ही उन्होंने Rahul Gandhi को वायनाड के लोगों से माफी मांगने के लिए भी कहा। वहीं भाजपा नेता सी आर केसवन का भी बयान आ गया। उन्होंने कहा कि वायनाड के लोग कांग्रेस के लिए डिस्पोजेबल करी पत्ते की तरह हैं। BJP को लगा था कि इन बातों से वायनाड की जनता भड़क उठेगी और शायद प्रियंका का बॉयकॉट शुरू कर देगी।
लेकिन हुआ इसका बिल्कुल उल्टा। प्रियंका की रैली में जबरदस्त भीड़ देखने को मिली। वायनाड से सामने आए वीडियो ने सोशल मीडिया पर बवाल मचा दिया, यानी जनता ने BJP को समझा दिया कि उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। और इसके बाद BJP दूसरी चीजें ढूंढने में लग गई और उसके हाथ लग गया एक वीडियो, जिसे पार्टी का IT cell अब सोशल मीडिया पर झूठी जानकारी के साथ फैलाने में लगा हुआ है। BJP के कई नेताओं ने आरोप लगाना शुरू कर दिया कि वायनाड में गांधी परिवार ने खड़गे का सरेआम अपमान किया। असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा, केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत समेत कई BJP नेताओं ने सबूत के तौर पर एक वीडियो भी शेयर किया और दावा किया कि जिस समय Priyanka Gandhi नामांकन कर रही थी उस समय मल्लिकार्जुन खड़गे को कक्ष में घुसने तक नहीं दिया गया और वो दरवाजे के बाहर से ही अंदर झांकते रहे। पहले वीडियो देखिए। तो अब सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिर BJP का दावा क्या है। तो BJP के तमाम नेताओं ने एक वीडियो जो आपने अभी देखा उसे शेयर किया। इसमें कथित रूप से कांग्रेस प्रमुख किसी कमरे के बाहर से अंदर झांकते हुए नजर आ रहे हैं। केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने एक्स पर लिखा, जब आप खड़गे हो लेकिन घर के नहीं हो। असम सीएम हिमंता बिस्वा शर्मा ने उस वीडियो के कैप्शन में लिखा, आज वायनाड में तथाकथित पवित्र त्रिमूर्ति द्वारा मल्लिकार्जुन खड़गे जैसे वरिष्ठ सांसद और दलित नेता के प्रति दिखाए गए अनादर को देखना बहुत निराशाजनक है। चाहे वो एआईसीसी या पीसीसी का अध्यक्ष हो, क्या परिवार उन लोगों को अपमानित करने में गर्व महसूस करता है जिन्हें वो केवल रबर स्टैंप मानते हैं। तो खड़गे का बंद दरवाजे से झांकने वाला ये वीडियो BJP के तमाम सोशल मीडिया हैंडल और ग्रुप में जमकर शेयर किया जा रहा है। अब सवाल उठ रहे हैं कि क्या गांधी परिवार के लिए पार्टी अध्यक्ष की कोई इज्जत नहीं है? जाहिर सी बात है कि आरोप जब इतने गंभीर होंगे तो फिर कांग्रेस पार्टी को इसका जवाब देने के लिए आना ही पड़ा और पार्टी ने जवाब दिया भी बाकायदा सबूतों के साथ। पार्टी अध्यक्ष पर आरोप लगे तो खड़गे और कांग्रेस के आधिकारिक हैंडल से प्रियंका के नामांकन की कई तस्वीरें और वीडियो पोस्ट किए गए। रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर में प्रियंका के एक तरफ राहुल बैठे हुए हैं तो दूसरी तरफ खड़गे बैठे नजर आ रहे हैं। जबकि BJP का आरोप है कि प्रियंका जब डीएम के कमरे में नामांकन दाखिल करने गई तो खड़गे को भीतर ही नहीं आने दिया गया। हालांकि कांग्रेस नेताओं ने कहा कि नामांकन कक्ष में तय संख्या में लोग ही भीतर जा सकते हैं। आपको बता दें कि नामांकन पत्र जमा करने के लिए चुनाव आयोग के नियम साफ हैं कि उम्मीदवार अपने साथ प्रस्ताव और समर्थक सहित कुल मिलाकर पांच से ज्यादा लोगों को निर्वाचन अधिकारी के कक्ष में नहीं ले जा सकता। सिर्फ पांच लोग ही उसके साथ निर्वाचन अधिकारी के कक्ष में जा सकते हैं। लेकिन कांग्रेस ने खड़गे को लेकर BJP के हर आरोप का जवाब दिया। बाकायदा Supriya Shrinate ने एक वीडियो जारी करके जवाब दिया। क्या कहा उन्होंने, पहले सुन लेते हैं।
दिन भर आज भाजपाई सकते में रहे। वायनाड में उमड़े जन सैलाब को देखकर ये निरुत्तर थे, समझ ही में नहीं आ रहा था क्या करें। फिर शाम को इन्होंने एक शगुफा छोड़ा, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी के लिए सफेद झूठ बोला, लेकिन कुछ ही मिनटों में इनके झूठ का पर्दाफाश हो गया और इन झूठों को मुंह की खानी पड़ी। पता नहीं क्यों ऐसे लीचड़ काम करते हैं, इस तरह की हरकतें करते हैं भाजपाई, ऐसा झूठ बोलते हैं जो तस्वीरों के साथ बिल्कुल इनका पर्दाफाश हो जाता है। असलियत यह है कि नामांकन के वक्त डीएम के कमरे में प्रत्याशी को मिलाकर मात्र पांच लोग बैठ सकते थे। जब खड़गे जी, सोनिया जी और राहुल जी वहां पे पहुंचे तो वहां पर ऑलरेडी कुछ लोग बैठे हुए थे। जैसे ही वो कमरे से निकले, उनको पता चला ये लोग आ गए, वो लोग कमरे से निकले, उसी वक्त खड़गे जी, सोनिया जी और राहुल जी अंदर आए और खड़गे जी आकर प्रथम पंक्ति में बैठे। सोनिया जी सीपीपी की अध्यक्ष होने के बाद भी पीछे वाली पंक्ति में बैठी। हमारा अपने अध्यक्ष के लिए भरपूर सम्मान है, लेकिन भाजपा बार बार जो खड़गे जी का अपमान करती है, शायद इसलिए करती है क्योंकि खड़गे जी दलित समुदाय से आते हैं, उस समुदाय से आते हैं जिनसे भाजपा नफरत करती है, जिनका सालों तक इनके जैसे लोगों ने शोषण किया है। हम अपने अध्यक्ष का सम्मान करते हैं, इज्जत करते हैं और असलियत यह है कि अपना प्रचार प्रसार और नामांकन के पहले अगर प्रियंका जी किसी एक व्यक्ति के यहां आशीष और मार्गदर्शन लेने गई थी तो वो कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी थे। उनके बारे में इस तरह के गलीच झूठ बोलकर भाजपाई बार-बार आप अपना असल चेहरा, दलित विरोधी चेहरा दिखाते हैं, लेकिन झूठ उस तरह के बोलो ना जो बार-बार पकड़ ना लिए जाए। दो मिनट में पकड़ लिए जाते हो, निहायती झूठे लोग हैं ये लोग।
वहीं कांग्रेस सचिव और पार्टी अध्यक्ष के कार्यालय में संचार के प्रभारी प्रवण झा का भी बयान आ गया। उन्होंने शेखावत के पोस्ट को कोट करते हुए लिखा कि ये हैं देश के केंद्रीय संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री। एक तरह से ये हमारे देश और मोदी सरकार के सांस्कृतिक राजदूत हैं। इन्हें भी मालूम होगा कि नामांकन दाखिल करते वक्त निश्चित संख्या यहाँ पर पांच में लोग अंदर जा सकते हैं। अब इन माननीय और इनके प्रजाति के अन्य अनगिनत माननीयों के आचरण पर कोई क्या कहे, इन्हें इसी फूहड़पने और चारण नृत्य का पारितोषिक मिला हुआ है। शायद इसी अमृतकाल की परिकल्पना आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने की थी। यानी कांग्रेस को घेरने में लगी BJP अब खुद ही घिर गई है। कांग्रेस ने उल्टा BJP से सवाल पूछ लिए हैं कि क्या आपको नियमों की जानकारी नहीं है। तो कांग्रेस ने जिस तरह से सबूत के साथ BJP की बोलती बंद की, उससे BJP का दलित कार्ड भी अब नहीं चला और इसके बाद BJP ने नई चाल चली और रैली में आई भीड़ पर ही सवाल उठा दिए। BJP की प्रत्याशी नव्या हरिदास ने आरोप लगाया कि रोड शो में जो भीड़ दिखाई गई है वो त्रिशूर सहित अन्य जिलों से लोगों को झूठ बोलकर लाया गया था। लोगों को शूटिंग या वायनाड में पर्यटन स्थल घुमाने के बहाने वहां लाया गया और इस तरह रोड शो के लिए भारी भीड़ उमड़ी।
उन्होंने कहा कि प्रियंका का आगमन और रोड शो एक मौसमी त्योहार की तरह था जो साल में केवल एक बार आता है। तो अब ये BJP नेता का ताजा बयान साफ-साफ दर्शा रहा है कि BJP बौखलाई हुई है और बेफिजूल बात कर रही है। यहां तक कि जानकारों का तो ये भी कहना है कि BJP को तो बहाना चाहिए था, नामांकन में जो भी नहीं शामिल होता वो उसी का नाम लेकर कांग्रेस को घेरती, Priyanka Gandhi को घेरती। अगर Priyanka Gandhi के पति रॉबर्ट वाड्रा नहीं होते तब भी BJP तूल बनाती, Rahul Gandhi नहीं पहुंचते तब भी, और अगर सोनिया गांधी नहीं होती तब भी। यानी कहा जाए तो अब जनता भी BJP की चाल को समझ चुकी है और इसलिए कहा जा रहा है कि BJP अपने ही जाल में फंस गई है, या कह सकते हैं कि BJP ने प्रियंका की जो लोकप्रियता देखी है, जो बढ़ती हुई लोकप्रियता है, उसने BJP के पसीने छुड़ा दिए हैं। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए db live. नमस्कार।